नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल शारदा कंप्यूटर में। देर न करते हुए आज हम पढ़ेंगे short form to full form. और ये इतने short form to full form है कि डिजिटल फाइनेंस वाले से अगर एक भी क्वेश्चन आपका आता है तो आप छोड़ोगे नहीं। तो प्लीज़ there न करते हुए अपने यूट्यूब चैनल शारदा कंप्यूटर को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर दें। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे डिजिटल फाइनेंस के short form to full form वाले MCQ. तो पहला MCQ आपके सामने आता है, पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? जी हाँ दोस्तों, पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पिन का फुल फॉर्म होता है परमानेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है, परमानेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये पहला है परमानेंट इंटरनेट नंबर, ठीक है। फिर है आपका तीसरा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये भी आपके सही है पर अलग-अलग क्षेत्र में। पहला वाला आपका परमानेंट इंटरनेट नंबर इंटरनेट वाले में सही होगा, और दूसरा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर आपका, ठीक है, एक आईडी बता रहा है जो आपके इंटरनेट वाले में ही जाके सही होता है, जहाँ पे आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन दी जाती है। आरटीजीएस का फुल फॉर्म होता है, ठीक है, तो आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आरटीजीएस का फुल फॉर्म पूछ रहा है तो वो होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो यहाँ पे कहाँ पे लिखा हुआ है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट? तो ये लिखा हुआ है बी वाले में, देखिए रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। आरटीजीएस का फुल फॉर्म है। आरटीजीएस और निफ्टी दोनों आपकी एक जैसी सेवाएं हैं। आरटीजीएस में दो लाख से ऊपर और निफ्टी में दो लाख से अंदर की राशि को हम लेन देन करते हैं, जिस पे कुछ सरकारी चार्ज भी लगता है आपका। आईएफएससी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आईएफएससी कोड होता है जो आपके बैंकों को दिया जाता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, यानी कि पहला वाला सही है इसका, ए वाला Indian financial system code. USSD का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूएसएसडी का फुल फॉर्म होता है अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही है, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा। Computer में पैन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो कंप्यूटर में पैन का फुल फॉर्म होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर में पैन का फुल फॉर्म होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। आरडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आरडीएस का फुल फॉर्म होता है रिमोट डेस्कटॉप सर्विस।
R D S remote desktop service, आपके डेस्कटॉप के सर्विस के लिए होता है ये। पॉस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पॉस का फुल फॉर्म होता है पॉइंट ऑफ सेल। पॉस वो डिवाइस होती है जहाँ पे आप कोई भी ख़रीदारी करके आते हैं तो एक हैंड होल्ड डिवाइस लेके वो आपके एटीएम कार्ड उसमें लगाता है और आपको बिल पकड़ा देता है काट के, उसी को हम बोलते हैं पॉस मशीन। जहाँ आप ख़रीदारी करते हैं वहीं आप उसको बेच भी सकते हैं। तो पॉस ऑफ वही होता है पॉइंट ऑफ सेल कि आप ख़रीदारी जहाँ करते हैं वहीं आप उसका बिल चुका देते हैं पॉस मशीन से। एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। यह इसका फुल फॉर्म होता है automatic teller machine, sorry ATM का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन, ठीक है। एक और इसका फुल फॉर्म देता है सिंक्रोनियस, ठीक है, ट्रांसफ़र मशीन, तो वो भी इसका ऑप्शन सही होता है। यूटीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? यूटीआर का फुल फॉर्म होता है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस। यूटीआर का full form unique transaction reference, ये आपको तब दिया जाता है जब आप बैंक से कोई लेन देन करते हैं ऑनलाइन, तो ये आपको यूटीआर नंबर मिलता है, यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस मिल, नंबर मिलता है आपको। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस। डीईएस का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है डेटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही होता है इसके हिसाब से, data encryption standard. IMPS का फुल फॉर्म क्या होता है? आईएमपीएस का फुल फॉर्म होता है इंटरमीडिएट पेमेंट सर्विस। देखा जाए कहाँ पे लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए में ये लिखा हुआ है इंटरमीडिएट पेमेंट सर्विस। जी हाँ दोस्तों, यही इसका फुल फॉर्म सही होगा। AEPS Aadhaar enable payment system, इसका फुल फॉर्म होगा। तो कहाँ पे लिखा हुआ है? तो ऑप्शन नंबर ए में ही लिखा हुआ है ये भी, Aadhaar enabled payment system. NASSCOM का फुल फॉर्म क्या होगा? नेस्कॉम क्या होता है? National association of software and service computer. पहला वाला पढ़ा जाए तो national association of service and servicing, जी नहीं सर्विसिंग नहीं होता है, ठीक है, सर्विस होता है। सेकंड वाले में भी servicing communication, computer communication, computer ही होता है, लेकिन सर्विस कंप्यूटर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा, national association of software and service computer. जी हाँ दोस्तों, आपका सी वाला ऑप्शन सही है, national association of software and service computer. ECB का फुल फॉर्म क्या होता है? ईसीबी का फुल फॉर्म होता है एक्सटर्नल कॉमर्शियल ब्राउजिंग।
एन यू यू पी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एन यू यू पी का फुल फॉर्म होता है national unified U S S D platform. ठीक है, एन यू यू पी का फुल फॉर्म होता है national unified U S S D platform. B to B का full form, B to B का फुल फॉर्म होता है बिजनेस टू बिजनेस। ठीक है, अगर नीचे वाला देखा जाए बी वाला तो वो होगा बी टू सी, ऐसा B to G business to government. C वाला होगा बी टू सी, ठीक है, बिजनेस टू कंज्यूमर, और डी वाला होगा B to E business to employee. इसमें याद करने वाली बात सिर्फ ये होती है कि B for business, G for government, C for customer, E for employee. अगर लास्ट के वर्ड देख लें तो बस यही इसका फुल फॉर्म होता है, B for business, G for government, C for customer या कंज्यूमर, ई फॉर एम्प्लॉय। बस इतना याद रखिए, फिर अपने आप सारे फुल फॉर्म आपके बन जाएंगे, चाहे बी टू बी हो, बी टू जी हो, बी टू सी हो, बी टू ई हो, या जी टू जी हो, जी टू बी हो, जी टू सी हो, जी टू ई हो, आप आराम से बना सकते हैं अगर आपको ये फुल फॉर्म याद है। B G C E, B का for business, C for government, C for customer या कंज्यूमर, ई फॉर एम्प्लॉय। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अगला आ गया बी टू जी। लीजिए जो मैंने कहा था वो आपके सामने आ गया। बी टू जी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बिजनेस टू गवर्नमेंट, बी वाला। B to C business to consumer, C वाला। B to E business to employee, D वाला। नंबरिंग में कुछ गलती हो गई है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। यूपीआई से संबंधित पीएसपी का फुल फॉर्म होता है। तो यूपीआई से संबंधित पीएसपी का फुल फॉर्म होता है पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर। यूपीआई से संबंधित पीएसपी का फुल फॉर्म होता है पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि वो प्रोवाइडर जो पेमेंट के सिस्टम को प्रोवाइड करता है आपको। केवाईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? केवाईसी का फुल फॉर्म होता है नो योर कस्टमर. आप बैंक को ये बताते हैं कि हाँ हम अभी ज़िंदा हैं और इसी ज़िंदा लिविंग सर्टिफिकेट को देने के लिए हम केवाईसी फॉर्म भरते हैं। इससे ये पता चलता है कि हाँ कस्टमर अभी लाइव है। क्यूआर का मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड, जहाँ पे आप किसी भी कोड को स्कैन करते ही पेमेंट कर देते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, क्विक रिस्पॉन्स कोड। ओटीपी का फुल फॉर्म होता है वन टाइम पासवर्ड, तो ए वाला आपका सही है, वन टाइम पासवर्ड। यूपीआई का मतलब होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस।
तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। निफ्टी का फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। आइए देखते हैं कौन सा सही होगा। तो ए वाला, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। जी हाँ, पहला ही आपका सही आंसर है। क्यू एस ए एम का फुल फॉर्म क्या होता है? क्यू एस एम का मतलब होता है क्वेरी करना, ठीक है, वो भी आधार से मैप करा के। तो आइए पढ़ते हैं। पहला है query service on sorry query sharing and mapping, ये नहीं सही है क्योंकि इसमें ए का फुल फॉर्म नहीं सही बता रहा है, आधार होना चाहिए। Query service on Aadhaar mapper, जी हाँ यही चाहिए। दूसरा वाला query service on Aadhaar mapper. RBI का फुल फॉर्म क्या होता है? आरबीआई का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। जी हाँ, आरबीआई का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही होगा, reserve bank of India. NPCI का फुल फॉर्म क्या होता है? एनपीसीआई आपके आरटीजीएस और निफ्टी को गवर्न करता है। इसका फुल फॉर्म होता है national payment corporation of India. Bhim का फुल फॉर्म होता है भारत इंटरफेस फॉर मनी।